दोस्तों, इग्नू के जुलाई सत्र का रिजल्ट सभी विषयों का जारी कर दिया गया है। जनवरी सत्र जिसका परीक्षा आपको दिसंबर जनवरी में हुआ है जस्ट अभी, उसका भी रिजल्ट जारी किया जा रहा है। सभी विषयों का रिजल्ट एक साथ जारी नहीं होता है, बारी बारी से होता है, तो इसके रिजल्ट को भी जारी किया जा रहा है। इस वीडियो में आज आपको वही बताएंगे हम कि रिजल्ट आपको किस लिंक से देखना है, कहाँ से देखना है, कितने नंबर में किस विषयों में पास हो जाता है, असाइनमेंट का मार्क्स कहाँ देखना है, थ्योरी का मार्क्स कहाँ देखना है, रिजल्ट क्या होता है, ग्रेड कार्ड क्या होता है, तो इन सब के ऊपर हमने डिटेल से बात करी है। यदि आप इग्नू के स्टूडेंट हैं और इग्नू संबंधित आपको बहुत सारे न्यूज चाहिए होता है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, ताकि इग्नू संबंधित जो भी इंफॉर्मेशन होते हैं हम आपको अपने चैनल के माध्यम से आपको प्रोवाइड करते रहते हैं। तो यह जो वीडियो आपके लिए है यह है रिजल्ट संबंधित। वैसे स्टूडेंट जो कि जुलाई 22 में अपना एग्जाम दिए हैं, जून जुलाई 22 में, उसका तो सबका सबका रिजल्ट आ चुका है। जो विद्यार्थी दिसंबर और जनवरी 2023 में अभी जस्ट पिछले माह तक एग्जाम हुआ है उसका, उनको भी, उनका भी रिजल्ट भी जारी किया जा रहा है। तो दोनों के लिए यह वीडियो खास है, क्योंकि इसमें आपको मालूम होगा कितने में पास, कितने में फेल, कहां से रिजल्ट, कहां से क्या। तो सबसे पहले आपको जानना जरूरी है कि इसका जो वेबसाइट है, तो वेबसाइट हमने यहाँ पर दे रखे हैं हम ये IGNOU dot A C dot in, IGNOU dot A C dot in. जैसे ही अपने फ़ोन के ब्राउज़र या फिर मोबाइल या लैपटॉप कहाँ भी आप खोल पा रहे होंगे अपने ब्राउज़र में, IGNOU dot A C dot in जैसे खोलते हैं आप, इस तरह का पेज आपके सामने में आ जाता है, जहां की आपको जूम करके इसके जो यूआरएल है उसको भी दिखा देते हैं, IGNOU dot A C dot in, ठीक है। तो जैसे ही इसके आप पेज को ओपन करें, हालांकि इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में हमने ऑलरेडी दे रखा है, तो वहां से भी कॉपी या क्लिक करके इस पेज को आप ओपन कर सकते हैं, खोल सकते हैं। इसमें आपको जाना कहाँ है, देखिए सबसे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि यहाँ पे आप जब जाएंगे तो आपके ब्राउज़र में आप अपने ब्राउज़र को डेस्कटॉप साइट में कर लेंगे या डेस्कटॉप मोड में इसको आप स्विच कर लेंगे, ऑन कर लेंगे, तब आपको इस तरह का मेनू आपको दिख जाएगा। यदि आप नहीं करते हैं तो आपको फ़ोन में या तो यहाँ पर ट्रिपल मेनू का दिखतेगा, ट्रिपल लाइन, या फिर यहाँ दिखता है, जहाँ भी आपको दिखेगा वहाँ से क्लिक करके आपको ये सब जो मेन्यूज है इसको आप एक्सेस कर पाएंगे। यदि आप डेस्कटॉप साइट पे कर लेते हैं इसको या डेस्कटॉप मोड में कर लेते हैं तो आपको इसी टाइप का दिखेगा जो कि आपके स्क्रीन पर अभी दिख रहा होगा, ठीक है। आपको जाना है स्टूडेंट सपोर्ट में, यानी कि यहाँ पर देखिए वन टू थ्री फोर्थ जो ऑप्शन आपको आता है स्टूडेंट सपोर्ट का, उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको लास्ट वन आपको यहाँ पर मिलेगा रिजल्ट, सबसे नीचे आपको मिलेगा रिजल्ट, ठीक है। तो आपको रिजल्ट में जाना है। रिजल्ट में जब क्लिक करेंगे आप तो आपका इस तरह का पेज खुल के सामने आएगा, जहां की आपको सभी जो सत्र है उसके बारे में यहाँ लिखा मिलेगा, कौन सा एंट्रेंस का एग्जाम, कौन सा टर्म एंड। तो आपको जाना कहाँ है, ध्यान देना है। बहुत लोग क्या करते हैं, रिजल्ट में जाते हैं और इन सब ऑप्शंस में उलझ जाते हैं, उनको रिजल्ट उसका नहीं मिल पाता है। तो यह रिजल्ट कौन सी का है, तो यह रिजल्ट है एंट्रेंस एग्जाम का, इसमें आपको नहीं फंसना है। आपको जाना कहाँ है, यहाँ पर देखिए टर्म एंड एग्जामिनेशन, यानी कि आपका टर्म एंड एग्जामिनेशन पे आपको क्लिक करना है। हालांकि ग्रेड कार्ड यहाँ इसके बारे में आपको हम बताएंगे दोनों में अंतर क्या होता है, जब पूरा का पूरा वीडियो आपको बता देंगे तब आपको शायद खुद ब खुद मालूम हो जाएगा दोनों में क्या अंतर है, और नहीं तो आपको हम बाद में आपको पूरा माजरा क्लियर कर देंगे। तो सबसे पहले आपको जाना है कहाँ पे, अभी हम सबसे पहले आपको दिखाते हैं टर्म एंड एग्जामिनेशन के का रिजल्ट, ठीक है। तो आपको क्लिक करना है टर्म एंड के ऊपर। जैसे ही टर्म एंड के ऊपर आप क्लिक कर लेते हैं, आपका टर्म एंड का ऑप्शन देखिए यहाँ पर आया टर्म एंड, और टर्म एंड में जो भी रिजल्ट्स हैं आपको यहाँ पर दिख जा रहे हैं। अब इसमें देखिए आपका सत्र कौन सा है उस पर आपको क्लिक करना होता है। जैसे देखिए न्यू में अभी जस्ट अभी आया हुआ है दिसंबर का, यानी कि अभी न्यू में क्या आया हुआ है दिसंबर 2022 एग्जाम रिजल्ट। दिसंबर 2022 और जनवरी 23 में जिसका रिजल्ट अभी एग्जाम हुआ है उसका रिजल्ट आप यहाँ से देख पाएंगे, ठीक है। यदि आप जुलाई वाले बच्चे हैं, जुलाई दो हज़ार बाईस में, जून जुलाई बाईस में आपने एग्जाम दिया है, उसका लिंक आप यहाँ पर सेकेंड वन जून 2022 एग्जाम रिजल्ट लिखा हुआ है यहाँ पे, तो इसके बारे में आपको यहाँ से क्लिक करना है। तो आप पहले डिसाइड कर लेंगे आप किस तरह के बच्चे हैं। यदि आप जून जुलाई 2022 में एग्जाम दिए हैं तो आपको क्लिक करना होगा सेकंड वाला लिंक पे। यदि आप दिसंबर जनवरी 2023 में एग्जाम दिए हैं आपको क्लिक करना होगा फर्स्ट वाला लिंक पे, न्यू वाला ऑप्शन पे, ठीक है। तो आप जिस तरह के बच्चे हैं उस तरह का ऑप्शन पे आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आपको क्लिक करने के बाद आपको इस तरह का, जब आपको क्लिक कर देते हैं, जो भी आप स्टूडेंट होते हैं आपको यहाँ पर मिल जाता है क्या, इंटर your enrolment number. तो इस कॉलम में आपको आपका इनरोलमेंट नंबर जो कि आपका I card में भी होगा, आपका जो परीक्षा देने के लिए गए थे एडमिट कार्ड उसमें भी होगा, परीक्षा का फॉर्म भरे थे फॉर्म वाला रिसीविंग में भी होगा। तो वहां से आपको इनरोलमेंट नंबर देना है, कंट्रोल नंबर नहीं, इनरोलमेंट नंबर देना है। यहाँ पर टाइप करना है और सबमिट पे क्लिक कर देना होता है। यानी कि इनरोलमेंट नंबर जब आप टाइप करके और सबमिट पे क्लिक कर देते हैं तो आपका जो है पेज पूरा का पूरा खुल जाता है रिजल्ट वाला, जो कि इस तरह का होता है। यहाँ पे आप आते हैं तो आपका जिस डेट में देख रहे हैं वो डेट समय भी यहाँ लिखा रहता है, आपका यहाँ पर प्रोग्राम कोड भी लिखा रहता है अपने आप, और इनरोलमेंट नंबर जो आपने लिखा है वो भी आपका लिखा रहता है। अब यहाँ पर रिजल्ट को हम लोग समझते हैं कि देखिए इस स्टूडेंट का जिसका हम अभी देख पा रहे हैं, यह बच्चा का, यह बच्चा दिसंबर जनवरी में अभी जस्ट एग्जाम दिया ही है और उसका अभी तक में चार विषय का देखिए रिजल्ट आ चुका है। आठ में से चार विषय का रिजल्ट आया है और चार विषय का आना बाकी है, तो वह रिजल्ट और देर से आएगा। यहाँ पर एक बात कहेंगे हम, जैसे कि अन्य बोर्ड में क्या होता है कि एक ही साथ सभी विषयों का रिजल्ट जारी कर दिया जाता है, इग्नू में ऐसा नहीं होता है। इग्नू में जैसे जैसे आपका कॉपी चेक होते रहता है वैसे वैसे रिजल्ट आते रहता है, कभी एक विषय, कभी दो विषय, कभी तीन विषय, ऐसे कर करके तो कंप्लीट रिजल्ट आने में आपको दो से तीन माह का समय लग जाता है। तो इसमें चिंता ना करेंगे कि हमारा एक ही दो विषय का आया है और विषय का नहीं दिखा रहा, क्या हम फेल हो गए, क्या हमको एब्सेंट कर दिया गया है, ऐसी कोई बात नहीं है। आपके मित्र का किसी का आपसे ज़्यादा भी होगा, किसी का आपका कम कम भी होगा।
तो चिंता करने की बात नहीं है। अब हम बात करते हैं इसमें मार्क्स के मामला को समझते हैं। देखिए बी पी ए जी एक सौ इकहत्तर, इस कोड में इस बच्चा को इकतालीस नंबर आया है। बी पी ए जी एक सौ बहत्तर, इसमें चालीस नंबर दिया गया है। बी पी एस सी एक सौ एक, इसमें सैंतालीस नंबर दिया गया है। बी पी एस सी एक सौ दो, इसमें तिरपन नंबर दिया गया है। ठीक है, अब बात करते हैं हम लोग और यहाँ पर देखिए मैक्सिमम मार्क्स क्या था, हंड्रेड का, हंड्रेड में इसको फोर्टी वन आया है, हंड्रेड में फोर्टी, हंड्रेड में फोर्टी सेवन, हंड्रेड में फिफ्टी थ्री इसको आया हुआ है। अब यहाँ पर मंथ और ईयर दिखाई पड़ रहा है, यहाँ पर क्या है, मंथ और ईयर, यहाँ बाईस सॉरी बारह और बाईस लिख रहा है, तो बारह बाईस में इनका सारा का एग्जाम हुआ है, इसीलिए बारह बाईस ये लिख रहा है। उसके बाद है यहाँ पर डेट ऑफ पब्लिकेशन, जो रिजल्ट पब्लिश हुआ है, कब पब्लिश हुआ है, तो इस विषय का रिजल्ट जो देखिए आया हुआ है, इस विषय का रिजल्ट आपको आया है सत्ताईस एक दो हज़ार तेईस को, इसका भी रिजल्ट आया है सत्ताईस एक तेईस को, इसका आया है एक दो दो हज़ार तेईस को, इसका भी आया है एक दो दो हज़ार तेईस को। इसी तरीके से आप इस जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आपको इतना लंबा यदि करने में परेशानी आ रही है तो सीधे आपको हम इसमें लिंक दे दिए हैं जो कि सीधे इस पेज पे आपको पहुंचा देगा और यहाँ पर रोल नंबर डालेंगे, सबमिट पे क्लिक कर देंगे, आपको सीधे इसका रिजल्ट मिल जाएगा। जैसे कि इस विषय का अभी चार बजे रिजल्ट आया है, यदि आप तीन चार दिन के बाद फिर चेक करेंगे तो पांचवा आ जाएगा, छठा आ जाएगा। तो ऐसे कर करके आपको दो महीने से तीन महीने तक हार्डली सारे रिजल्ट आपका आ जाता है। ठीक है, और इसके बाद ये तो रिजल्ट वाली बात है, इसमें आपको असाइनमेंट नहीं, सिर्फ और सिर्फ थ्योरी का मार्क्स इसमें आपको शो करता है। ठीक है, एक और चीज होता है ग्रेड कार्ड। ग्रेड कार्ड क्या होता है, ग्रेड कार्ड में आपको असाइनमेंट थ्योरी दोनों का उसमें मार्क्स आपको मिल जाता है और लिख भी देता है रिमार्क में भैया आपका कंप्लीट हुआ है कि आपका नहीं हुआ है। एक चीज़ और अंतर है दोनों में, इसमें आपको जिस पार्ट के लिए आप जा रहे हैं, जिस सत्र में जा रहे हैं, सिर्फ उसी पार्ट का रिजल्ट इसमें शो करता है। ग्रेड कार्ड में जितने भी सब्जेक्ट है, चाहे आप पिछले साल पार्ट वन में कर गए हैं, अभी पार्ट टू का एग्जाम दिए हैं तो पार्ट वन पार्ट टू दोनों दिखेगा। कोई बच्चा है पार्ट वन पार्ट टू दोनों पास कर चुका है, पार्ट थ्री में है तो part one part two part three तीनों का उसमें एक साथ दिखा देता है कि तीनों ईयर में जो भी सब्जेक्ट आपने पढ़े हैं, रखे हैं, एग्जाम दिए हैं, तो किन में फेल है, किन में पास है, किन में कितना नंबर आया है। तो आप आज को वो दिखा कर दिखाते हैं आपको कि वो चीज़ कैसे निकालते हैं। फिर आते हैं बैक इसी पेज के ऊपर जहां से आप गए थे टर्म एंड एग्जाम के ऊपर। पहले हम लोग यहाँ गए थे, अब यहाँ नहीं जाना, हम लोग अब जाना है यहाँ पर ग्रेड कार्ड के ऊपर आपको क्लिक करना है। ग्रेड कार्ड के ऊपर जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो वहाँ पे आपको सेशन वेशन कुछ नहीं चुनना है, आपको इस तरह का ऑप्शन आपको आ जाएगा ग्रेड कार्ड मार्कशीट टाइप का। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ ग्रेड कार्ड मार्कशीट, तो यहाँ आ जाएगा। यहाँ आपके आपको कुछ कुछ समझने की भी चीज़ होती है। यहाँ पर तीन कॉलम है, फर्स्ट वन, सेकंड वन और थर्ड वन। ठीक है, तो आपको फर्स्ट वन में क्या चुनना होता है, देखिए ये चार ऑप्शन है।
चारों ऑप्शन में समझते हैं क्या चुनना है हमको। कुछ बच्चे हैं जो कि बीएजी कोर्स से हैं, बैचलर यानी कि डिग्री में, यानी कि बीए में बीएजी वाला कोर्स किए हुए हैं, ठीक है, उसको चुनना होगा नंबर थर्ड, ठीक है। कुछ लोग हैं बीएजी से पहले वाला कोर्स, पहले क्या था इग्नू के पास पार्ट वन में पांच सब्जेक्ट, पार्ट टू और पार्ट थ्री में चार चार विषय करके था, तो उसको बीए बीडीपी था, तो बीए बीडीपी वाले बंधु जो है सेकंड को चुनेंगे, ये वाला, ठीक है, वो नीचे नहीं आएंगे। कुछ है जैसे कि बीसीए, एमसीए या फिर एमपी या फिर और कोई जो प्रोग्राम है उसके लिए सबसे ऊपर वाले चुनेंगे। यदि आपका ऑनर्स प्रोग्राम है, ऑनर्स कहने का मतलब एक होता है बीएजी यानी कि बैचलर ऑफ आर्ट्स जनरल, उसमें ऑनर्स नहीं होता। एक होता है बैचलर ऑफ आर्ट्स ऑनर्स, जैसे कि मान लीजिए हिस्ट्री ऑनर्स किसी का है, उसको बोलते हैं B A H I H. किसी का है political science honours B A P S H बोलते हैं, किसी का Hindi honours B A H D H है। तो ये सब कोर्स आपको किस में से मिलेगा? तो ये सब कोर्स आपको मिलेगा four C B C S programme, यानी कि थर्ड नंबर जो ऑप्शन है इसमें आपको चुन लेना है। यदि आपका ऑनर्स कोर्स भी है, बी ए जी कोर्स भी है, तो आपको इसमें जाना है, ठीक है। उसके बाद यदि आपका पुराना कोर्स है तो आपको इसमें जाना होगा। यदि आपका यदि मास्टर प्रोग्राम वगैरह है तो आप थर्ड वन यानी कि last one four other programme में आपको जाना है। तो यहाँ से आप चुन लेंगे इसको। चुनने के बाद यानी कि ऑनर्स और यदि बीएजी कोर्स वाले बंधु है तो थर्ड नंबर ऑप्शन यहाँ से चुन लेंगे, ठीक है। इसको चुनने के बाद जब और भी ऑप्शन में जाएंगे तो ये मान लें हम चुन लिए, यहाँ पर आपको चुनना होता है इनरोलमेंट नंबर, यानी कि आपका जो इनरोलमेंट नंबर आपके I card में होगा या एडमिट कार्ड में होगा या एग्जाम फॉर्म भरेंगे उसमें भी होगा, जो भी जहां से भी आप दीजिए, तो ये आपका इनरोलमेंट नंबर यहाँ पर लिखेंगे आप, लिखना पड़ता है। यहाँ पर प्रोग्राम कोड चुनना पड़ता है, ठीक है। प्रोग्राम कोड यही बात हम आपको बताए थे अभी, जो जो ऑनर्स वाले हैं इसको जूम करते हैं जरा सा, देखिए यहाँ पर बीएजी इसमें दिख रहा है आपको, तो बीएजी वाले इसको चुनेंगे। किसी का है बी एच डी एच मतलब कि bachelor of arts Hindi honours, किसी का B H I H bachelor of arts Hindi history honours, B A P H public administration, ठीक है। इसी तरह से B A P P S H यानी कि political science honours, B S O H यानी कि सोशियोलॉजी। इसी तरह जो आपका है इसमें से आप उस चीज़ों को आप चुन लेंगे। चुनने के बाद चुनने के बाद जब आएंगे तो उसके बाद नीचे में आपको सर्च का ऑप्शन दिख जाता है। इस सर्च का ऑप्शन पे आप क्लिक कर देंगे। जैसे ही सर्च का ऑप्शन पे आप क्लिक कर देते हैं, आपका इस तरह का पेज खुलता है, जहां की आपका एनरोलमेंट नंबर दिखता है, जहां की आपका कंप्लीट नाम दिखता है, आपका प्रोग्राम कोड दिखता है यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद सभी विषयों का आपको मार्क्स और रिमार्क्स, ठीक है, दिख जाता है। अब क्या इसमें देखना है हम लोग को कि कैसे जानेंगे हम लोग का कौन सा मार्क्स क्या है नहीं है। तो बड़ी बात इसमें देखिए, इस बच्चे का सब का सब सब्जेक्ट दिखा रहा है, अभी तक जो भी पास किया पार्ट वन पार्ट टू जो भी सब्जेक्ट कर दिया है सबका मार्क्स दिखा रहा है, ठीक है।
और अब कैसे समझेंगे असाइनमेंट में कितना नंबर आया है और कैसे समझेंगे थ्योरी में कितना नंबर आया है, तो असाइनमेंट का मार्क्स आपको यहाँ पर दिखता है, थ्योरी का मार्क्स आपको यहाँ पर दिखता है, रिमार्क या स्टेटस आपको यहाँ पर दिखता है, ठीक है। हमको इसको जूम करते ताकि ज़्यादा अच्छा से आपको दिखेगा। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है असाइनमेंट, ठीक है, लैब लैब लिखा हुआ है, तो लैब अलग होता है। लैब जो साइंस वाले बच्चे हैं उसको लैब करना पड़ता है, तो लैब का मार्क्स इधर जुड़ता है। यदि आप साइंस में नहीं है तो आपको यहाँ पर असाइनमेंट का मार्क्स यहाँ, जैसे कि बी ए एन एस एक सौ तिरासी में इसको सेवेंटी नाइन नंबर आया है, बी बी ए एक सौ इक्यासी में इसको सेवेंटी टू नंबर आया है। तो ये जो भी सारे मार्क्स हैं सब्जेक्ट का हिसाब से आपका यहाँ पर सारे असाइनमेंट्स के मार्क्स है, ठीक है। उसी हिसाब से थ्योरी की बात करें इसमें तो थ्योरी का मार्क्स सारा का सारा इधर आपको दिख जाता है। कैसे चेक करना हम लोग को, मान लीजिए बी ए एन एस एक सौ तिरासी है यहाँ पर, इसमें असाइनमेंट में सेवेंटी नाइन और इसी में आपको थ्योरी में पचास नंबर आया है। बी ई बी ए एक सौ इक्यासी में बहत्तर नंबर आया है असाइनमेंट में और पचास नंबर आया है थ्योरी में, ठीक है। तो यहाँ से आप प्रैक्टिकल सॉरी असाइनमेंट और थ्योरी का मार्क्स जान पाएंगे। अब जानते हैं इधर लिखा हुआ है कंप्लीटेड नॉट कंप्लीटेड। देखिए सब में लिखा हुआ है कंप्लीटेड लिखा हुआ है और यहाँ पर लिखा हुआ है not completed, ठीक है, जो कि थ्योरी का भी मार्क्स है यहाँ पर और असाइनमेंट का भी मार्क्स है यहाँ पर, लेकिन not completed मतलब कि ये कंप्लीट नहीं हुआ ये सब्जेक्ट। क्यों? वजह है यहाँ पर देखिए 27 मार्क्स, यानी कि इसमें अब हम पास और पास मार्क्स की बात करते हैं। यदि आप ग्रेजुएशन के बच्चे हैं, यानी डिग्री के बच्चे हैं, यूजी के बच्चे हैं, बीए बीएससी बीकॉम के बच्चे हैं, तो आपको 35, 35 नंबर लाना होगा। 35 नंबर यदि आप लाते हैं 35 प्लस, तो आप पास कर जाते हैं। यदि 35 से कम है, 34, 33 या 30 कुछ भी और नीचे है, तो आप पास नहीं माने जाएंगे, फेल माने जाएंगे। यानी कि ग्रेजुएशन के लिए 35 प्लस और जो पीजी वाले बच्चे हैं उसको 40 प्लस मार्क्स लाने होते हैं। यानी कि यदि आप 40 या 40 प्लस मार्क्स लाते हैं तो ही आप पीजी में आप पास माने जाएंगे। तो यदि आप अभी ग्रेजुएशन में कर रहे हैं तो ध्यान दीजिए, आपको 35 यानी 35 मार्क्स और उससे ऊपर लाना होगा, तभी आप थ्योरी में पास कहाएंगे। तो ये बच्चा क्या किया है, थर्टी ट्वेंटी सेवन, यानी कि ये जो है स्टूडेंट 8 नंबर से पिछड़ गए हैं, इसीलिए ये नोट कंप्लीटेड है। और सब में देखिए है कंप्लीट कंप्लीट कंप्लीट, फिर यहाँ आया है नोट कंप्लीटेड। कहने का मतलब देखिए यहाँ पर, यहाँ पर फिर समझिए माजरा, गंभीर मुद्दा है। है नोट कंप्लीटेड, थ्योरी में 35 यानी कि पास है, लेकिन असाइनमेंट नहीं चढ़ा है बंदा का। असाइनमेंट का क्वेश्चन या तो ये जमा, असाइनमेंट का जो कॉपी है जमा नहीं किए हैं या जमा किए हैं तो वहां पे इनका मार्क्स नहीं चढ़ा है। यदि वेट कर लेते हैं, यदि बहुत दिन हो जाता है तो अपने कॉलेज से जाकर संपर्क करिए कि सर हमारा असाइनमेंट दिया हुआ है बट मार्क्स नहीं चढ़ा है, हमको क्या करना होगा, फिर से देना होगा या फेल कर गए तो कुछ तो नंबर आना चाहिए, तो संपर्क आप कॉलेज से कर सकते हैं। तो इस कंडीशन में क्या हुआ, यदि आपका थ्योरी और असाइनमेंट दोनों में आप पास होंगे तभी आपको कंप्लीटेड दिखेगा। यदि किसी में फेल है तो इनकम्प्लीटेड, या किसी में मार्क्स नहीं चढ़ा है तो भी आपको दिखेगा इनकम्प्लीट। तो आप दोनों में ध्यान दे देंगे कि क्या हमारा थ्योरी में गड़बड़ी है या हमारा असाइनमेंट में गड़बड़ी है, ठीक है, तो इसको आप ध्यान दे देंगे, ठीक है, उसी हिसाब से देखेंगे। अभी और जो कि यहाँ पर देखिए स्पष्ट लिखा हुआ है नोट कंप्लीटेड, नोट कंप्लीटेड क्यों? क्योंकि इसमें 22 और इसमें भी 22, दोनों में इसको 22 22 नंबर आया है तो थ्योरी में फेल है, हालांकि असाइनमेंट में पास है और मार्क्स भी चढ़ा हुआ है। तो ये बात आपको ध्यान देनी होती है कि किसमें फेल है और किसमें पास है, तब जाकर के आपका कंप्लीट होता है। यदि आप सभी विषयों में आपका कंप्लीट दिख जाता है तब आपका कोर्स पूरा हुआ और डाक से आपका मार्कशीट और प्रोविजनल जो भी आपका आता है डाक से आपके एड्रेस पर पहुंच जाता है, ठीक है, ये कंप्लीट प्रोसेस है। यदि आपका एक भी विषय में, चाहे वो थ्योरी हो या फिर असाइनमेंट हो, एक भी विषय में नोट कंप्लीटेड दिखता है तो आपका जो कोर्स है वो पूरा नहीं माना जाता है और आपका सर्टिफिकेशन नहीं होता है, ठीक है। तो इसके लिए आपको ध्यान देना होगा कि यदि आप ग्रेजुएशन में हैं तो 35 प्लस लाएं, यदि आप पीजी में हैं यानी कि आप यदि एमए कर रहे हैं तो आपको 40 प्लस, एमकॉम कर रहे हैं 40 प्लस आपको लाना पड़ेगा। यही है रिजल्ट देखने का और ग्रेड कार्ड देखने का तरीका। दोनों में देखेंगे आप तो अपने तरीके से इन कुछ चीज़ों को आप देख पाएंगे, समझ पाएंगे। यहीं से ज़्यादा बेहतर मेरा माने तो ज़्यादा बेहतर यहाँ होता है कि आप कंप्लीटेड और नॉट कंप्लीटेड की जानकारी यहाँ पे आपको मिल जाती है, असाइनमेंट की भी जानकारी यहाँ पे आपको मिल जाती है, ठीक है। और रिजल्ट वाला में क्या हुआ था, रिजल्ट वाला में आपको असाइनमेंट का मार्क्स नहीं मिला था, हालांकि ज़्यादा जल्दी अपडेट वहाँ से किया जाता है। जैसे कि देखिए उन्हीं स्टूडेंट का यदि देखेंगे आप तो वहाँ पे जैसे 4 विषय का आया था तो उन स्टूडेंट का यहाँ पर 2 या 3 विषय का ही दिखेगा, ठीक है। तो जल्दी देखने के लिए आप दोनों लिंक को देखे रहेंगे, दोनों लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, दोनों लिंक को आप क्लिक करके या फिर हमारा व्हाट्सएप जो ग्रुप है उसमें भी हमने इस चीज़ों को दे रखा है, ताकि वहाँ से क्लिक करके सीधे आप अपना डिटेल फिट करके करेंगे, यानी कि सिर्फ इनरोलमेंट नंबर डालेंगे आप और अपना रिजल्ट चेक कर पाएंगे। दोस्तों आशा करता हूं कि यह वीडियो आपके लिए बहुत ही मददगार हुआ है रिजल्ट देखने के क्रम में, और सारा माजरा समझ भी आ गया होगा। यदि कुछ भी और दिक्कतें हमने छोड़ रखी है जो कि आपको समझने के लिए नहीं आया है तो मुझे कमेंट करिए, हम रिप्लाई करके आपकी मदद करने के लिए हम तो तैयार रहते हैं। धन्यवाद।